दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों ये जो plant आप देख रहे हैं aglaonema plant है और आज हम आपको बताएंगे aglaonema plant जो है यदि उसके अंदर जड़ खराब हो गया है, आपका मरते हुए aglaonema फिर से कैसे ज़िंदा हो जाएगा, उसके बारे में हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। करना क्या है, आपको जिस तरफ जड़ खराब हो गया है नीचे की तरफ से उसको कैंची दे करके या ब्लेड दे करके उसको कट करिए। और कट करने के बाद में हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से आपको यहाँ पर काम करना है। तो दोस्तों इसके तरफ यहाँ देख सकते हैं हम किस तरीके से इसको कट किए हैं। कट करना है, जो भाग जितना काला दिखाई दे रहा है वो काला वाला नज़र नहीं आना चाहिए, जो हल्का सफ़ेद भाग इसमें दिखाई दे रहा है आपका ब्रांच के अंदर में, वो ऐसे दिखाई देना चाहिए, तब उसको जा कर के आपका बीमारी जो है इसको मिटेगा। और इसको यहाँ पर क्या देना है, इसके अंदर आपको देने होगा फंगिसाइड। तो फंगिसाइड इसके जड़ में यहाँ लगाना है और उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा रूट हार्मोन्स देना होगा, तभी जा कर के यह पूरा सही होगा। तो दोस्तों हम जो आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर ये वाला जो है रूट हार्मोन्स है। तो रूट हार्मोन्स थोड़ा सा मान लीजिए आधा चम्मच हम रूट हार्मोन्स लिए और आधा चम्मच जो है इसके अंदर हम रूट हार्मोन्स लेंगे और फंगिसाइड, दो चीज़ है। तो दो चीज़ को मिला करके और इसमें थोड़ा पानी हम देंगे। पानी दे करके इसको पेस्ट की तरह बनाएंगे और पेस्ट की तरह बना करके इसके जड़ में अच्छा से देना होगा। देख सकते हैं आप, इस तरीके से इसको मिलाना है, अच्छा से मिला लेना है दोनों को, फंगिसाइड को और रूट हार्मोन्स को। क्योंकि होगा क्या, इससे आपका जो इसमें जो फंगस लगा है जिससे कि काला हो गया जिस वजह से, वो बीमारी इसका मिट जाएगा। और दूसरा चीज़ जो है इसके अंदर जड़ को लाना बहुत ज़रूरी है। तो जड़ के लिए हम जो रूट हार्मोन्स जो दिए हैं तो वो हमारा यहाँ पर काम करेगा दोस्तों। और इसको किस चीज़ में देना है, इसको देना है बालू में। बालू जो महीन वाला, जो बारीक वाला नदी का बालू होता है या कंस्ट्रक्शन में काम में लगता है दोस्तों, वही वाला ये बालू है, उसमें बहुत ही अच्छा होता है। आपको ज़्यादा मोटा बालू नहीं लेना है और बालू को अच्छा से सुखा लीजिए। ये वाला काम करने के पहले बालू को पानी से धो दीजिए, अच्छा से सुखा लीजिए। और सुखाने के बाद में जो फंगिसाइड है उसको एक लीटर पानी में एक ग्राम दे करके उसको घोल करके इस बालू के ऊपर में थोड़ा सा दीजिए। इससे क्या होगा, आपका बालू जो है पूरा अच्छा हो जाएगा, इसके अंदर कोई फंगस का संभावना नहीं रहेगा। आप जो भी कटिंग इसमें देंगे कटिंग आसानी से लग जाएगा। और इसको हम यहाँ पर लगा देंगे दोस्तों। लगा करके इसको कहाँ रखना होगा, शेड एरिया में रखना होगा। शेड नहीं है तो आप क्या करें, आपको यदि कोई बड़ा सा पौधा है तो उसके छाया में रखिए, छाया जगह में इसको रखने होगा। क्योंकि ये जो कटिंग है, जो आपका मान लीजिए जड़ खराब हो गया, आपका गाछ जो ख़राब हो गया, फिर से इसको ज़िंदा करना है।
तो फिर बचेगा कैसे दोस्तों, इस plant को हमको क्या करना है, दो से अढ़ाई इंच जो है कम से कम बालू के अंदर में गाड़ना है और इसको अच्छे से उसको दबा देना है, क्योंकि ये जो डाल हिलेगा तो फिर होगा नहीं। तो इस तरीके से हम यहाँ पर अपने बहुत सारे plant को बचाए हुए हैं। आप देख सकते हैं, हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे दोस्तों, बालू के अंदर में है। तो इस तरीके से यदि आपका जो aglaonema जो plant है यदि ख़राब हो गया है तो देखेंगे कि आपका बहुत सारा plant रखा हुआ है, उसके अंदर में जब ख़राब होने लगता होता क्या है, इसका जो पत्ता है थोड़ा मुरझाने लगता है, सिकुड़ने लगेगा। तो समझ जाइए कि उसके जड़ के अंदर में फंगस लग चुका है। आप जो भी कुछ करेंगे तो उसको और ठीक होने वाला है नहीं, उसको सीधा मिट्टी के अंदर से बाहर करिए, बाहर करके उसका जड़ को चेकअप करिए और जड़ को चेकअप करके जो जो काला हो गया जड़ उसको कट करके इसी तरीके से जो काला भाग है उसको कट करके हटा दीजिए और जो सफ़ेद भाग है उसमें फंगिसाइड और रूट हार्मोन्स मिला करके बालू के अंदर में जिस तरीके से हम बताएं उस तरीके से बालू के अंदर में उसको दे दीजिए। और देने के बाद में उसमें पानी दे करके उसको शेड एरिया में रखिए। लगभग एक महीना के लिए आपको शेड एरिया में रखना है दोस्तों। इस तरीके का आपका जड़ हो जाएगा तो तीस से पैंतीस दिन लगेगा, आपका जड़ इस तरीके से होगा। तो उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आपको उसको फिर से पॉटिंग कर दीजिए, रिपॉटिंग करिए। उसमें आप मिट्टी तैयारी करिए, जो भी है मटेरियल आपको हम यहाँ दिखाएंगे किस तरीके से आपको देना है, मिट्टी, बालू, कंपोस्ट और थोड़ा कोकोपीट। तो दोस्तों ये वाला जो दूसरा वाला जो देख रहे हैं, इसको हम दिए थे जो नारियल का जो छिलका होता है उसको हम छोटा छोटा पीस कर दिए हैं कोकोपीट के जगह में। यदि आपके पास कोकोपीट है तो उसमें भी आप दे सकते हैं। कोकोपीट और बालू, ये दो चीज़ जो है जड़ लाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों। तो इसलिए हम आपको कोकोपीट भी दिखा दिए। मान लीजिए आपके पास बालू ना हो तो फिर आप कहाँ लगाइएगा, तो उसको मिट्टी में नहीं देना है, क्योंकि इस समय आपको गर्म का मौसम है। गर्म का मौसम में आपको थोड़ा जड़ को आपको ताकि बालू में होगा या कोकोपीट में होगा, मिट्टी के अंदर देने से थोड़ा प्रॉब्लम होगा, आने में बहुत देर होगा या जड़ जो है आपका सड़ सकता है। तो दोस्तों इस तरीके से अपने plant को बचाइए और बचाने के बाद हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर मिट्टी का मात्रा कितना होगा, बालू का मात्रा कितना होगा, कंपोस्ट का मात्रा कितना होगा और कोकोपीट का मात्रा कितना होगा। और उसके बाद रिपोर्टिंग करके फिर आपका plant जो है फिर ताज़ा हो जाएगा और बिल्कुल ही अच्छा हो जाएगा और इस तरीके से आपका plant जो है दोस्तों बच जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मिट्टी है पच्चीस परसेंट, बालू है पच्चीस परसेंट, कंपोस्ट है पच्चीस परसेंट और जो कोकोपीट यदि आपके पास है तो कोकोपीट पच्चीस परसेंट दे दीजिए। मेरे पास नारियल का जो छिलका होता है उसका हम टुकड़ा टुकड़ा करके कोकोपीट की तरह बनाए हुए हैं। तो यही वाला मात्रा है आपको सामान्य भाग में चार भाग है, पच्चीस पच्चीस परसेंट देना है और इसको मिला लेना है। और इसके ऊपर जो green वाला जो देख रहे हैं ये वाला हमने फंगिसाइड दिए, क्योंकि फंगिसाइड देना बहुत ही ज़रूरी होता है। aglaonema जो plant है इसके अंदर में ज़्यादा कुछ बीमारी नहीं आता है, बेसी भाग इसके अंदर जड़ खराब होने का मतलब बीमारी आता है, जिसको फंगस का बीमारी बोलते हैं। तो दोस्तों यदि आपके पास मान लीजिए कोकोपीट नहीं है, कोकोपीट के जगह में आप 25 परसेंट जो राइस हस्क होता है, जो धान का छिलका होता है, आप उसको भी यूज कर सकते हैं, उसको भी आप दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा उसका रिपोर्ट आता है। इसके अंदर हमने दे करके देखे हैं, क्योंकि जो मान लीजिए बाई चांस आपके पास यदि बालू नहीं है, यदि कोकोपीट है तो बालू के जगह में भी उसको आप दे सकते हैं। इस तरीके का है। दोस्तों, हम जो मिट्टी लिए हैं, मिट्टी को अच्छा से मिला लेने पड़ता है। मिला लेने के बाद में उसके बाद आप देखिए, एक गमला जो है आपका गमला आठ इंची है तो उसमें आप तीन ठो पौधा दे सकते हैं। तो देखने में यह जो पौधा है बहुत अच्छा लगेगा, घना घना लगेगा और अच्छा रहेगा। आप देख सकते हैं हम किस तरीके से इस plant को लगा रहे हैं। किनारे किनारे आराम से आस्ते से करके यहाँ पर मिट्टी दे दीजिए। मिट्टी दे करके उसको थोड़ा दबाने पड़ता है, दबा करके, क्योंकि उसके अंदर जैसे फाँका नहीं रहे, वो माने मिट्टी अच्छा से दब जाए। और इसमें हम जो पानी के जगह में जो फंगिसाइड का जो पानी लिए थे वही वाला दे दिए, क्योंकि इसका मिट्टी जो है सही हो जाएगा। और दोस्तों, इस तरीक़ा से हमको सभी plant को लगा देने होगा और लगा करके कम से कम इसको 10 दिन के लिए शेड एरिया में रखने होगा। aglaonema ऐसा मैंने plant है जो कि आपको ये तो पूरा मतलब आपको शेड एरिया, अभी धूप का मौसम चल रहा है तो आप ठंडा का मौसम है नहीं कि जो बाहर में इसको रख सकते हैं, तो इसको शेड एरिया में ही रखिएगा तो अच्छा चलेगा। तो दोस्तों, ये वाला रहा आपका aglaonema मरते हुए aglaonema किस तरीके से बचेगा, आपको समझ में आ चुका होगा लगभग, हमको उम्मीद है।